सब्सक्राइब गरनु होस अनिक कम्प्यूटर लाई र बेल आइकन थिचनु होस नया विडियो को जानकारी पाउन लाई विद्याले एसोसियेशन एन प्यावशन राष्टिय अविवावक महाशंग संस्थागत विद्याले सिक्षक यूनियन इस्टु लगायत संस्थाले सन्युक्त विगेवति जारी गरी यो जानकारी दियेका होन ती संस्थाले प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओलिवाट यही जेट 13 गतेको राष्ट का नाममा बहयको संबोधन मा नया सेक्षिक बर्ष अंतरगत को पथन पाथन संचालन को काम अगारी बढ़ाउने गोश्ना गर्णु बहयको हुनाले बंदा बंदे पछी परिवर्तित स संदर्भमा सामाजेक दूरी कायम राखी विद्यार्ती बर्णा प्रक्रिया शुरूगर्न आफना सिक्षक तथा कर्मचारी लाई उपस्थित गराउने बहयको हो तर सिक्षा बिज्यान तथा प्रभिदी मंत्राले ले एस बारे कुनाई निर्नाई गरेको सैना मंत्राले को निर्नाई पची मात्रै सबय सामुदाइक विद्याले मां समेत भर्णा खुलने छा मंत्रालेले गट पईशाक 22 कते बिगेप्ति जारी गरी औरको निर्नाई न बहये सम्म कुनाई पणि कक्षा वा तहमा नया भर्णा नलीन अपील गरे को थीओ मंत्रा लईले भर्ना वा अनलाइन कक्षा का नाम्मा कुनेई पनी सुल्क नलिन पनी आग्रह गड़े को थियो नीजी बिद्याले का संचालक को संस्थाले तेहां का सिक्छक कर्मचारी बिद्याले मा उपस्थित भई नया सेक्षिक सत्र का लागी योजना बनोनुका साथै सिक्षक कर्मचारी लाई तालिम अभिमुखी करन का लागी बेवस्था मिलाउन नेपाल सरकार समक्ष अनुरोद पनी गड़ेकोश ती संस्थाले सरकारी निकाई बाट पाठ्य पुष्टक को डुबानी निर्वाद्ध गराउन वर्चुल अनलाइन कक्षा लाई ओपचारीक कक्षा का रुपमा परिभासित गर्न नियमीत सिक्षा लाई जस्तै मानेता दिन तेसका लागी आवशक सामगरी आयातमा छूट, बिदूत, महसूल रा इंटरनेट सुलक मा छूट तथा सोलियत दिन पनी मांग गरे का सन। निजी बिद्यालाईले पाठ्य भाहर पुरा बहये मा सुलक निर्धारन का लागी तेसलाई सम्मेत आधार मान्न आगर गरे का सन।